तो आज हम बात करेंगे Cesaro's theorem के बारे में। पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं। Let limit n tends to infinity a n is equals to a and limit n tends to infinity b n is equals to b. हमने दो Sequence ली, ए एन और बी एन, वो कहाँ कन्वर्ज कर रही हैं, ए पे, और बी एन कहाँ कन्वर्ज कर रही है, बी पे, वेयर ए और b belongs to R. Then limit n tends to infinity a one b one, a one b n plus a two b n minus one plus dash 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 plus a n b one upon n is equals to क्या आएगा, ए इंटू बी के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम एग्जांपल देख लेते हैं। एस एन हमने एक एग्जांपल लिया किस तरह से, one plus one by n की पावर एन प्लस टू की power one by two, one plus one upon n minus one की पावर एन माइनस वन, और इस तरह से ये चलता जाएगा। तो इसका एंथ टर्म यहाँ पर क्या आएगा, एक ए एन का एन की पावर वन बाई एन और यहाँ पे बी वन आ जाएगा two upon five n plus seventeen. तो ये हमारा एग्जाम्पल है। अब देखो इसको हमें क्या करना है, इस फॉर्म में लिखना है। तो हम इसको किस तरह से लिख लेंगे, पहले हम यहाँ पे ये जो फाइव एन प्लस सेवेंटीन है इसको हम इधर ले जाएंगे, एन से डिवाइड कर देंगे, एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे अपॉन में एन है और यहाँ पे फाइव एन प्लस सेवेंटीन है, तो हम डायरेक्टली इसको ए इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू निकाल के नहीं पुट करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हम कंपेयर करते हैं, तो कंपेयर करने पर हमें ए एन क्या मिलेगा, n to the power one by n, और बी एन क्या मिलेगा, one plus one upon n की पावर एन। इसकी Limit क्या होती है, limit a n is equals to n की power one by n. Cauchy second theorem से हम इसकी Limit निकाल सकते हैं, क्या होती है कि ए एन की power one by n is equals to limit, limit n tends to infinity a n plus one upon a n. ये कॉसी सेकंड थ्योरम होती है। अगर ये Limit एग्जिस्ट करे तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ए एन को एन ले लेते हैं, तो ए एन प्लस वन क्या आ जाएगा, एन प्लस वन आ जाएगा, और a n plus one upon a n क्या आ जाएगा, n plus one upon n आ जाएगा। ये आ जाएगा हमारा one plus one by n, और ये Limit कहाँ जाएगी, ज़ीरो पे, तो ये टोटल Limit कहाँ एग्जिस्ट करेगी, वन पे, और जब ये वन पे एग्जिस्ट कर रही है तो ये भी हमारी वन पे एग्जिस्ट करेगी, तो ये Limit कहाँ जाएगी, वन पे। और सिमिलरली यहाँ पे ई टू द पावर ये वाला फार्मूला लगाते हैं, वन की पावर इन्फिनिटी जब फॉर्म बनती है तो limit x tends to a f of x की पावर जी ऑफ एक्स, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, e to the power f of x minus one into g of x, और यहाँ पे limit x tends to a. ठीक है, इसका इस्तेमाल करेंगे तो हमें इसकी Limit मिल जाएगी। Limit बी एन कहाँ, ई पे जा रही है। अब C S R O equation क्या कहती है कि इसकी Limit कहाँ एग्जिस्ट करेगी, ए इंटू बी पे, तो यहाँ पे इसकी Limit कहाँ एग्जिस्ट करेगी, इसकी Limit एग्जिस्ट करेगी वन इंटू ई पे, तो ये वन इंटू ई लिख लेंगे, इंटू यहाँ पे n upon five n plus seventeen है, एन से डिवाइड कर देते हैं ऊपर नीचे हम, तो ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा limit n tends to infinity one upon five plus seventeen by n, और ये हमारा कहाँ जाएगा, ज़ीरो पे जाएगा। तो ये हमारा आ जाएगा वन अपॉन फाइव, तो ये हमारा वन अपॉन फाइव आ जाएगा। तो हमारी टोटल Limit क्या आ जाएगी, e to e upon five. ठीक है, तो इस तरह से हम जो अगर C S R O equation, C S R, C S R O theorem के फॉर्म में अगर कोई Sequence दे रखी है तो हम उसको इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।